हलो दोस्तों मैं पश्रान आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक वीटीड कम्यूटी में स्वागर करता हूँ तो आज मैं आपको इस वीडियों बताने जा रहा हूँ कि निफ्टी में इंट्वाडे ट्वेडिंग करने का सही तरीका क्या है और ये सब कुछ मैं आपको लाइब मार्कर में बताने जा रहा हूँ ताकि आप आसानी से पता कर सके कि निफ्टी में इंट्वाडे ट्वेडिंग करने का सही तरीका क्या है और उस तरीके को फॉलो करते हुए आप यहां से प्रॉफिट बना सके तो चले देखते हैं कि ट्वेड करने का सही तरीका क्या है तो सबसे पहले यहाँ पे हम टाइम फ्रेम के उपर बात कर लेते हैं यहाँ पर हमने जो टाइम फ्रेम लिया है वो हमने लिया फाइब मिनट वाला प्रेम तो अगर आप Nifty Intraday में trading करते हैं तो 5 मिनट, 15 मिनट या फिर 30 मिनट इनी तीनो टाइम फ्रेम में आपको trading करना ज़्यादा prefer करना है आपको 30 मिनट से उपर नहीं जाना है और बहुत साई लोग 5 मिनट से लोवर टाइम फ्रेम में भी trade करना है तो सबसे पहला काम आपको ये करना है उसके बाद दूसरा काम क्या करना मार्केट को देखना है तिहां पर क्या हुआ मार्केट आपका gap up open हुआ है अच्छा खासा और gap up open दिया है 17,900 का जो crucial level है उसके उपर gap up open दिया है लेकिन क्या हुआ जिस price पे open हुआ है वही इसका लगभग highest point ही बनी गया है थुरा बहुत उपर नीचे है और इसके करीब से यहाँ पे sellers भी हाबी हो चुके हैं और उसके बाद price अभी जो trade कर रहा है वो 17,900 के lower level पे trade कर रहा है तो यहाँ पे हम by side की तरफ positions initiate कब करेंगे अब हमें जो by side की तरफ positions initiate करना अगर price आज जो high बनाए यहनि 17,925 के करीब जो high बनाए इस level को break करके ऊपर जाता है price तब हम यहाँ पे further buy side की तरफ positions initiate करेंगे अगर ऐसा नहीं होता है तिहाँ पे हम buy side की तरफ जाना आज हम clear cut avoid करेंगे तिहाँ पे हमारा एक decision तो आ गया कि आज हमें buy side की तरफ positions कब लेना है अगर इसके उपर गया उसके बाद हम option chain के भी मदद लेंगे लेकिन सबसे पहले price इसके उपर जाना चाहिए तब हम buy side की तरफ जाने के बाद में सोचेंगे otherwise हमें buy side की तरफ जाने के बाद में सोचना भी नहीं है तो अब मारे पास दूसर option क्या बचा buy नहीं करना है तो क्या यहां पे हमें sell side की तरफ decisions लेना है जाने के बाद में तो हाँ sell side की तरफ जाने के बाद में सोच सकते हैं क्योंकि gap up open हुआ है और जो candle form की अभी तक वो दिखा रहा है कि जिस price पे entry मार चुका है वो क्या है वो आपका sellers का area दिख रहा है और यहां पे काफी हद तक sellers active दिख रहे है और यहां पे जो buyers है वो काफी हद तक कमजोड दिख रहे है यह नि buyers का यहां पे presence धीरे-धीरे खत्म होता हुआ दिख रहा है एक चीज़ यहां पे आपको clear हो गया अब अगर यहां पे तीसरे candle आ रहा है अब अगर तीसरा candle दूसरे candle के high को break करके ऊपर निकलता है तो यहां पे हमने जो salesaire की तरफ जाने के बारे में सोचा है उसके बारे में थोड़ा और हमें study करना परेगा थोड़ा और हमें देखना परेगा लेकिन ऐसा नहीं होता है जिसके chances कम दिख रहे है तो हमारा जो salesaire की तरफ decision है वो हम continue रखेंगे और इसके बारे में और हम further development करने के बारे में सोचेंगे तो यहां पे हमने अभी तक क्या क्या यूज किया सबसे पहले हमने अपना time frame decide कि कि हमारा जो chart है वो सही time frame में आना चाहिए ताकि हमें quick decision लेने में मदद मिल सके उसकी बाद हमने यहां पे support और resistance support तो यहां पे था नहीं तो हमने यहां पे support और resistance को identify किया तो अभी तक हमने इनी दों के मदद से अपना decision लिया है लेकिन इन दों को मदद से अगर हम अपना trading decision लेते हैं तो काफी हद तक गलत साबित हो सकता है यहां पे हमें क्या करना होगा option chain का भी मदद लेना होगा और option chain में हम क्या करेंगे option chain के अगर हम बात करें तो वहाँ पे change in open interest और open interest इन सब का का भी मदद लेना परेगा और काफी हद तक यहां पे हम candlestick का भी मदद लेंगे यानि इन सब के help से अपने लिए सही decisions लेंगे कि निफ्टी में इंडवाटे के दिन हमें क्या trade लेना किसी एक दो के basis पे हम trading decision नहीं ले सकते हैं इन सब का help चाहिए तो यहां पर इन दोंका तो help हमें मिल गया लगबाग केंडलिस्टी का मिल गया अब में जो है option chain और उसमें change in open interest open interest का में help लेना परेगा वहाँ से अगर हम हड़ी जंडी मिलेगा तब हम tweet initiate करेंगे उस से पहले हम tweet initiate नहीं करेंगे चाहिए कितना भी हम confidence हो मार्केट को लेगे तो चलिए अब option chain पर चलते हैं और देखते हैं कि वहां समय क्या कुछ indications मिलता हुआ दिख रहा है तो यहां पर downside की तरफ जाना यहां पर अगर हम put writers की बात करें तो लगबग आपका 30.5 लाग के करीब put writers हमें दिख रहे हैं और जिसमें लगबग आपके 26 लाग के करीब addition आज ही हुआ है यहां पर हम call side की तरफ जल्दी से आना चाहेंगे और इधर आपका लगबग 49 लाग के करीब क्या दिख रहे हैं call writers दिख रहे हैं जिसमें आपका 26.5 लाग के करीब call writers का addition आज ही हुआ है मतलब अगर हम addition की बात करें तो दोनों तरफ लगबग बराबर addition 26 लाग हुआ call side के तरफ 26.5 लाग हुआ है ज्यादा कोई difference नहीं है मतलब यहां से हमें कोई clear cut direction नहीं मिल पा रहा open interest इधर जाता ज़ूर है लेकिन open interest से ज्यादा हमें change in open interest में थोड़ा बहुत भी differences चाहिए वो हमें नहीं मिल पा रहा तो यहां पर जो decisions हमने लिया उसको य clear cut direction नहीं दिया हरी जंटे यहां पर नहीं दिखाया है यहां पर अभी हमें yellow color का light दिख रहा मतलब आपको अभी ट्वेडिंग डिसेंस नहीं लेना है लेकिन अगर हमें इसी के basis पर जल्दवाजी करते हुए अगर यहां पर हम ट्वेडिंग डिसेंस ले लेते हैं बाई कर नहीं लेना हमें जल्दवाजी नहीं करना क्या होगा एक दिन अगर हम ट्वेड नहीं भी ले तो हमारे लिए और भी बहुत सारे दिन परे हुए हैं और यह जो हम बात करें 9th of September 2022 की बात करें यहनी Friday के ट्वेडिंग सेसंस की यहां पर हम बात करें तो Friday को यहां पर हमें क् क्लिविटी नहीं मिल पाया मार्केट ओपेन हुए लगबग आपके आदे गंडे से ज्यादा टाइम हो गया है तो यहां पर हमें थूरा सा और वेड करना होगा और हमें देखना होगा कि option chain हमें कब हरी जंडी देता है क्योंकि candlestick से और लगबग resistance level जो form किया वहां से हमें ओपेन हुए लगबग एक घंडे से ज्यादा का टाइम होगे अभी अगरा आपका 1125 के करीब अब यहां पर हम वापस से 17900 के strike price पे देखना चाहेंगे इधर आपका है 51.6 लाग के करीब ओपेंट वेस्ट और 47 लाग के करीब ओपेंट वेस्ट का एडिशन आज हुआ है इ ज्यादा नहीं है लेकिन इतना है और लगबग यह आपका एक घंडे से ज्यादा टाइम तक के लिए कॉल वाइड़ोस यहां पे अपना डॉमिनेंस दिखा रहा है मतलब अभी तक हमें पता चल गया कि कॉल वाइड़ोस यहां पे हावे हैं और एनिहाओ मार्केट 17900 के नीचे एडलिस्ट यह आपका 17800 तक आना क्लियर है तो यहां पे हमें एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि अब हम इसके वेसिस पे सेल सरी की तरफ जा सकते हैं क्योंकि यह चीज लगातार एक घंडे स ज्यादा टाइम तक के लिए बना रहा और यहां पे हमारा टागेट पैस ह करेंगे चलिए वापस से चार्ट पर चलके हम ट्वेट एक्जेक्यूट करते हैं तो यहां पर हम चार्ट पर आगे और अभी देख सकते हैं 17,880 करीब ट्वेट कर रहा तो यहीं पर हम जल्दी से सेल साइट की तरफ पोजिशन इनिशेट करेंगे और 17,925 जो आज का हाइ इस पॉइंट है वो मेरा एसल हो जाएगा और टार्गेट पैस हमने अल्वेडी देखा था 17,800 का तो क्रूशल लेवल है यह हमारा यहां पर टार्गेट बन जाएगा यहां पर हमारा ट्वेट से तप बनके अच्छे तरीके से तहीं आ रहे है 17,800 टार्गेट 880 के लेवल हमने सेल किया और 925 यह नि अब हम यहां पर रिस्क रिवाड देख लेते हैं जो मेरा रिस्क है लगबग आपका 45 पॉइंट के करीब एसल है और टार्गेट पैस की अगर हम बात करें तो टार्गेट पैस जो मेरा बन वहाँ एटी पॉइंट का बन वहाँ और एसल बन वहा हमारे favor में लिए हम डेफट लिए जा सकते हैं तो अब हम एंडवा हमें इंतजार करना है और यहां थोड़ा सा इंतजार करना होगा है क्या कुछ करता है अब एक और चीद यहाँ पर हम clear करना चाहेंगे जो maximum लोग गल्टी करते है अब यहाँ पर देखे price आपका उपर गया है और यहाँ पर आपका candlestick भी दिखा रहा है कि क्या कुछ है हमें यहाँ पर sellers में अच्छा खासा strength देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो है वो buyers काफी हद तक कमजोर है तो candlestick से हमें यहाँ पर भी information मिल गया था यहाँ पर भी confirmation मिल गया था और resistance level को यहाँ पर भी break नहीं कर पाया था इसके नजदीक आग के तो resistance की अगर हम बात करें support resistance से clarity पहले ही मिल चुका था और candle से भी हमें confirmation पहले ही मिल गया था कि हम definitely sell side की तरफ जा सकते हैं इस situation में sell side की तरफ जाना बहुत ज़्यादा विस्किये क्योंकि यहाँ पर trap में फसने के chances बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर हमें option change से हमें indications नहीं मिला था अगर आप nifty में intraday trade करना चाहते हैं तो option change से हमें clarity मिलना चाहिए वहां से हमें direction का पता होना चाहिए जो कि हमें नहीं मिला था इसलिए यहाँ पर हमें इंतजार करना परा और हमें 10 पॉइंट नीचे sell करना परा तो ओए और change in upward open interest तो इन दोनों के तरफ से भी clarity मिलना चाहिए जैसे यहाँ पर हमें इन दोनों के तरफ से clarity मिला है हमने यहाँ पर sell side की तरफ positions initiate क्या अब प्राइस उसी करें trade करा मेरा risk भी छोटा सा है और reward अच्छा खासा है यहनि अगर SL हीट होता है तो हम हीट होने देंगे समझ के recite किया और target में भी कोई changes नहीं करना है तो अभी तक के लिए clear है अभी यहाँ पर हमें थोड़ा सा wait करना होगा और देखना होगा कि price में क्या कुछ momentum आता है अगर कुछ ऐसा momentum आता है तो वापस से मिलते है otherwise जब हमारे target या किसी को hit करेगा तब हम आपसे मिलते हैं तो यहाँ पर वापस से एक बार और options इन पर है क्यों आये price अभी आपका 17,850 के करीब है और यहाँ पर थोड़ा सा रुका हुआ हुआ है तो यहाँ पर देखते हैं कि क्या कुछ हो रहा सबस्पहले 17,900 गिवल यहाँ पर देख लेते हैं क्या कुछ हाल है यहाँ पर लगबग 80,000 के करीब और लगबग आपके 57,000 के करीब अपर इंट्वेस्ट का 43,500 लाके करीब अपर इंट्वेस्ट है और लगबग आपके 25,000 के करीब अपर इंट्वेस्ट का ईडिशन इधर अगर हम बात करें इधर सिर्फ आपको 8,000 के करीब इंट्वेस्ट का ईडिशन दिख रहा और overall आपका 35,000 के करीब ही इंट्वेस् ज्यादा कमजूर है और 17800 के strike price पे strong होना है put writers strong है मतलब यहां पे हम एक चीद के लिए कि 17800 के नीचे market जाने वाला नहीं है यहां पर हमें अपना target price set किया है strict इस level पर आते ही हम profit book करेंगे target में कोई modifications नहीं करेंगे हो सकता है कि इससे थोड़ा बहुत 15 point पहले भी अगर हम profit book कर लेते हैं कोई जल्दबाजी नहीं होगी, कोई गलत decisions नहीं होगा तियास हमें एक चीद clear हो गया है कि 17800 के नीचे market जाने वाला नहीं है यहीं भी हमें profit booking करना है तो हमें जल्दी से profit booking करने के बारे में सोचना है तो चलिए वापस से chart पे चलते हैं और आपसे कुछ देबाद मिलते हैं जब आइदर यह 17800 के लिवल को hit कर दे या नी तो मेरा SL hit कर दे जो कि यह 17925 का तो मिलते हैं आपसे कुछ देबाद तो यहाँ पे हम वापस से chart पे आगे और time और 130 करीब और देख सकते हैं जो हमारा target price था 17800 का वो target हमारा hit हो गया है यहनि यहाँ पे मुझे जो profit मिला है वो लगबग 80 point का profit मिला है अगर आप यहाँ पे options में trade करते हैं तो क्या करते हैं 17900 के strike price का put options buy करते हैं स्लाइटली इंदमनी होता है और इसके basis पे भी आप यहाँ पे आसानी से 40 to 50 point का profit बना सकते थे options में भी trade करके यहाँ पे आप आसानी से profit बना सकते थे और यहाँ पे एक चीज और आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप options trading के बारे में detail से सीखना चाहते हैं तो उसके उपर हमने course design किया है उसके लिए आपको हमारा mobile app डाउनलोड करना परेगा equity community जिसका link आपको इस video के description में मिल जाएगा नहीं तो आप play store पे जाके भी equity community टाइप करेंगे जो हमारा YouTube चैनल का नाम है आपको हमारा mobile app दिख जाएगा वहाँ पे आपको options से विलेटर और stock market में जितने भी course है उन सब से विलेटर आपको पूरा complete information मिल जाएगा और वहाँ पे हमने सब कुछ को काफी basic से लेके advanced level तक मना है और वो course आप देखने के बाद आप एक independent trader के रूप में काम कर सकते हैं खुद से अपना trading decisions ले सकते हैं चाहे वो options से विलेटर कोर्स हो या फिर future से विलेटर कोर्स हो या फिर candlestick से विलेटर कोर्स हो या फिर chart pattern के basis पे हो या फिर trading strats से विलेटर हो सबको हमने अलग लग भी बनाया और एक साथ भी बनाया तो आप अपने हिसाब से course के लिए enroll कर सकते हैं तो एक बार आप हमारे mobile app को download करके जरूर देखिएगा अगर आपको सही लगता है तो enroll किजिएगा नहीं तो वहाँ पे बहुत सारे free content भी आपको मिलते रहेंगे जो कि stock market में आपको काफी update रखेगा तो यहाँ पे हमने क्या किया अपना target price बुक कर लिया अब यहाँ पे हमने अभी तक किन-किन चीजों का use किया एक बार फिर से बता जेता हूँ उन सब चीजों को आपको ध्यान रखना और intraday trading में especially nifty और bank nifty में उन सब चीजों का ध्यान रखना होगा कि आपका support डेवल फॉर्म हुआ या फिर इस्टेंस डेवल फॉर्म हुआ अगर सपोर्ट या रिस्टेंस के बेसिस पर भी हमें काफी हद तक clarity मिल जाता है उसके बाद तीसरा हमें candles को भी identify करना candlestick से भी हमें काफी हद तक indications मिलता है उसके बाद fourth point है कि हमें कहां पर जाना है हमें आना है option chain पर और option chain पर हमें आके क्या देखना है option chain पर आके हमें देखना है changing of interest और open interest इन दोनों पर ध्यान देना है तो इन पाँच पॉइंट को अगर आप consider करते हैं कोई भी लेने से पहले निफ्टी और बैंक निफ्टी में तो काफी हद तक आप अपने trade को profit table बना सकते हैं फिर आपके trap में फसने के chances थोड़े से कम हो जाएंगे इसके माबजूद भी नुकसान होगा ऐसा नहीं है कि यह आपके नुकसान को side कर देगा लेकिन आपके profit probability increase हो जाएंगे और नुकसान होगा भी तो क्यों नुकसान आपने किया क्या mistakes किया उसको आप identify कर पाएंगे और उस mistakes को दुबारा आप नहीं repeat करेंगे तो यह चीज ब इस सारा कुछ आपको follow करना और इसके basis पर अगर आप trade लेंगे तो काफी है तक profitable trade हो जाएगा अब यहां पर एक और चीज है कि देखिए market आपका 17,800 करीब पहुंचा और यहां पर हमने क्या देगा था यहां पर हमारे जो put writers हैं वो ज़्यादा हावी थे और call writers कम जोड थे मतलब यहां से price उपर जाने के chances ज़्यादा दिख रहे हैं लेकिन यहां पर trade किसको लेना है जो high risky trader है जो बहुत ज़्यादा risk लेने को तयार है जिनको नुकसान भी हो जाए ज़्यादा कुछ फर्क ना परे वो यहां पर trade ले सकते हैं क्योंकि ultimate target price हमारा होगा 17,850 का और target price इसे just 40 point दूर है और अगर आप stop loss की बात करें तो stop loss भी लगवग आपका 40 point का ही होगा यहीं विस्क रिवार्ड इस्यों आपका one is to one होगा जितना target होगा उतना SL होगा अगर आप इस risk reward ratio के साथ जा सकते हैं और हम against the sentiment जा रहे हैं अभी तक का sentiment के अगर हम बात करें तो sentiment नी यह जो गिरावट था इस opportunity को miss कर दिया है और आप trade लेना भी जा रहा है यहाँ पर तो फिर आपको नहीं लेना है अगर आप safely जाना चाहते हैं तो अगर आप high risk है आपको छोटा मोटा loss से कोई फर्क नहीं पड़ता है तो फिर आप यह trade ले सकते हैं otherwise यहाँ पर आपको avoid कर करना है तो आपको यह भी देखना है कि कब में हमारे लिए जो trade generate हो रहा वह high risk है या फिर कब हमारे लिए safe trade generate हो रहा है तो इन सब चीज को अगर आप ध्यान देंगे तो आप अपने लिए सही intraday trade generate कर सकते निफ्टी और bank निफ्टी में उमीद करते हैं कि आपको हमारे यह अप्लोड करें उसका notification आप तक पहुंचे और आप वीडियो को miss ना करें so that's all friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन